बॉलिवोट की ही मेन कही जाती हैं सुपरिस्टार धर्मींद्र जिन्होंने अपनी फिल्मी करियर में कई बहतरीन और सुपर हिट फिल्में दी है वहीं धर्मींद्र की तरहा ही फिल्म इंडस्टी में सुपरिस्टार की तोर पर जाने चाती हैं उनकी बड़ी बेटी सनी देओल और छोटे बेटी बोगी देओल दोनोंने इंडस्टी में अपनी शौनदार आक्टिंग की जरिये एक अलग ही पहचान बना रखी है वहीं इन दिनों सनी देओल अपनी सुपर हिट फिल्म गदर एक प्रीम कथा की रीमेक कुली कर काफी ज़्यादा सुर्ख्यों में पने हुए हैं जिहां गदर टू की शूटिंग शुरू कर चुकी हैं सनी देओल एक बर फिर से एक्ट्रेस अमिशा पतील के साथ स्क्रीन करते हुए नसराएंगे वहीं इसी बीच अपने इंट्रिव्यू में उन्होंने खुलासा कर दिया है कि आखिरकार वह किस तरह से करूरों की कमाई के लिए आप सभी को एंट्रिण करने के लिए एक बड़ा फैसला ले चुकी हैं ये फैसला और ये एलान फैंस के लिए वा करियर को लेकर ठेर सारी बातें की हैं सिनीदी ओल ने कहा है कि वहें आख़्े कुमार और अजय देवकन की तरह हर साल 4-5 फिल्में करना चाहते हैं गदर्टू के अलावा सिनी देऊल अपनी कई फिल्मों को लेकर चर्चा में पने हुए हैं वह कहते हैं कि लोग मेरे बारे में ठेल सारी बाते करती हैं लेकिन मैं अभी भी एक अच्छी फिल्म साइन करने के लिए संगर्ष कर रहा हूँ यही हमारे देश की बिडम बना है मुझे और कितने सालों तक यह स्ताबित करना होगा कि मैं एक अच्छा कलाकार हूँ चीजें बहुत बदल चुकी है मैंने फिल्मों में अभिने करना बंद कर दिया था लेकिन अब मैं अक्षे कुमार और अजे देवकन की तरह साल में चार से पांच फिल्में करना चाहता हूं मुझे यकीन है कि उसमें एक तो चलेगी इतना ही नहीं सनी कहते हैं कि मैंने तै कर लिया है कि मैं साल में पांच फिल्में करूंगा और यही मेरी कुपलब धी होगी मैंने पिछले 15 सालों में बहुत कम काम किया है मैंने बहुत समय बरबात किया लेकिन अब मुझे अच्छी फिल्मों के साथ अपने करियर को अच्छी संख्या में आगे ले जाना है फिलहाल मैं कुछ अच्छे प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहा हूँ डिजिटल प्लेटफॉर्म ने एक अभिनेता के लिए कई तरह की चीजें खोल दी है सनी कहते हैं हर चीज के लिए एक दर्शक होता है कोई न कोई इसका लुट उठा रहा है तो मैं भी ऐसा करने की कोशिश कर सकता हूँ एक अभिनेता के लिए ये जन्नत है जहां कोई सरहत नहीं है वे जो चाहें करना चुन सकते हैं मुझे लगता है कुछ विश है बड़े पर्दी के लिए बहुत अच्छे और कुछ डिजिटल के लिए बहुत अच्छे हैं इस तरह से सनी दे ओल ने अपनी फिल्मी करियर को लेकर तमाम बातें शेयर की और एलान कर दिया है कि अब यह स्ताल भर में तकरीबन 4-5 फिल्में करना पसंद करेंगे ऐसे में देखा जाए तो फैंस के लिए वाकई में यह बहुत बड़ी खुश खबरी है सनी दे ओल जिन्हों ने एक वक्त अपनी सुपर हिट फिल्मों की सरीये फैंस की दिलों पर जम कर राज किया और बाद में फिल्म इंडर्स्ट्री से दूरी बनाते हुए नसराय लेकिन एक बार फिर से वह फिल्म इंडर्स्ट्री में पहली की तरह आक्टिव होना चाहते है हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही तब तक के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन न्यूस